Welcome to GyanKaAdda YouTube channel. GyanKaAdda YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत। आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे राजस्थान मंत्रिमंडल 2024, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और सरकार की पूरी जानकारी, किस किस विधायक को क्या मंत्रालय दिया गया है, कितना बजट रखा गया है, सरकार की पाँच साल में क्या योजना है, किस प्रकार से सरकार अपने हर एक मंत्रालय के साथ सामंजस्य बिठाकर अच्छा कार्य करने की प्लानिंग में है। कंप्लीट पूरी डिटेल से आज हम बात करेंगे कौन कौन से मंत्रालय इम्पोर्टेंट हैं, किस किस विधायक को ये मंत्रालय दिए गए हैं। सीएम के पास गृह, एसीबी, कार्मिक और आबकारी विभाग हैं। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के पास जो मंत्रालय रखे गए हैं वो उनमें से गृह, एसीबी, कार्मिक और आबकारी विभाग हैं। इनका कुल जो बजट है, ये कार्मिक विभाग की यदि हम बात करें तो इसका बजट है छः सौ पिचासी पॉइंट फाइव फोर करोड़ रुपए। गृह विभाग का जो बजट है नौ हज़ार सात सौ अस्सी पॉइंट सिक्स फाइव करोड़ रुपए। आयोजना विभाग, सामान्य प्रशासन, सूचना और जनसंपर्क विभाग मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के पास हैं। अन्य विभाग भी इनके पास हैं, उनमें नीति निर्धारण प्रकोष्ठ, आबकारी, भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो यानी कि एसीबी डिपार्टमेंट भी मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के पास है। दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा जो कि दोनों उप मुख्यमंत्री हैं Rajasthan के, इनके पास कौन से विभाग हैं? दिया कुमारी जी के पास जो विभाग है वो है वित्त, पर्यटन, कला, साहित्य, संस्कृति, सार्वजनिक निर्माण, महिला व बाल विकास और पुरातत्व, बाल अधिकारिता। बजट की यदि हम बात करें तो वित्त विभाग जो दिया गया है दिया कुमारी जी को, उसका सबसे बड़ा बजट है एक लाख अट्ठावन हज़ार दो सौ तिरपन करोड़ रुपए। पर्यटन एक सौ छियासी करोड़ रुपए, कला साहित्य संस्कृति एक सौ अड़सठ करोड़ रुपए, सार्वजनिक निर्माण एक हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ रुपए, महिला बाल विकास और अन्य विभाग चार हज़ार इक्यासी करोड़ रुपए। इनके सामने कुछ चुनौतियां भी रहेंगी। क्या क्या चुनौतियां हैं दिया कुमारी जी के सामने? राज्य का बजट घाटा कम करना, राज्य की आय के अन्य स्रोत खोजना, आंगनबाड़ी केंद्रों में पोषाहार में भ्रष्टाचार की को कम करना। प्रेमचंद बैरवा को जो विभाग दिए गए हैं वो हैं तकनीकी शिक्षा, उच्च शिक्षा, आयुर्वेद, होम योग, प्राकृतिक यूनानी और होम्योपैथिक, परिवहन और सड़क सुरक्षा। ये विभाग दिए गए हैं प्रेमचंद बैरवा जी को।
इनके सामने भी कुछ चुनौतियां हैं कि तकनीकी और उच्च शिक्षा का विस्तार करना, रोडवेज का घाटा कम करना, परिवहन के साधन खोजना, वैकल्पिक चिकित्सा पद्धतियों की ब्रांडिंग करना, ये इनके सामने एक चुनौतीपूर्ण कार्य रहेगा। पांच राज्य मंत्री जो कि कैबिनेट मंत्रियों के साथ काम करेंगे उनमें ओटाराम देवासी जो कि पंचायती राज, ग्रामीण विकास, आपदा प्रबंधन, सहायता, नागरिक सुरक्षा का विभाग इनको दिया गया है। विजय सिंह को राजस्व उपनिवेशन, केंद्रीय सैनिक कल्याण, के के बिश्नोई को उद्योग, वाणिज्य, युवा मामले और खेल मंत्रालय, कौशल नियोजन और उद्यमिता तथा नीति निर्धारण का विभाग दिया गया है। मंजू बाघमार को सार्वजनिक निर्माण, महिला और बाल विकास विभाग, अधिकारिता का विभाग दिया गया है। जवाहर सिंह ढेडम को गृह, गोपालन, पशुपालन, डेयरी, मत्स्य विभाग दिया गया है। किरोड़ीलाल मीणा, किरोड़ीलाल मीणा की यदि हम बात करें तो किरोड़ीलाल मीणा को जो विभाग दिया गया है वो है कृषि, उद्यानी, ग्रामीण विकास, आपदा प्रबंधन, सहायता, नागरिक सुरक्षा, जन अभियोजन निराकरण। इनके सामने जो चुनौतियां रहेंगी वो हैं किसानों की आय बढ़ाना, कर्ज की समस्या दूर करना, ग्रामीण विकास को बढ़ावा देना। कुल जो बजट है वो चार हज़ार सात सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का रखा गया है कृषि को। उद्यानिका का जो बजट है वो एक हज़ार दो सौ पचपन करोड़ रुपए है। ग्रामीण विकास आठ हज़ार पाँच सौ पाँच करोड़ रुपए, आपदा प्रबंधन सहायता दो हज़ार नौ सौ चौंतीस पॉइंट वन नाइन करोड़ रुपए का बजट रखा गया है। गजेंद्र सिंह खींवसर, इनके पास विभाग है चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग इनको दिया गया है, ई एस आई। इनके सामने जो चुनौतियां रहेंगी वो आयुष्मान भारत, चिरंजीवी और Rajasthan जो आ, कह सकते हैं कि Rajasthan में जो चिरंजीवी योजना है ये विभाग भी इनके पास रहेगा और इसमें भी इनके सामने बहुत ज़्यादा चुनौतियां रहेंगी। आयुष्मान भारत, चिरंजीवी और Rajasthan गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम में इलाज की बाध्यताओं को दूर करना, निःशुल्क दवा और जांच योजना का विस्तार करना, सरकारी अस्पतालों का आधारभूत ढांचा मजबूत करना, निजी अस्पतालों पर निर्भरता को कम करना, ये इनके सामने चुनौती रहेगी। अविनाश गहलोत की यदि हम बात करें तो इनको विभाग दिया गया है सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग। इनके सामने चुनौती रहेगी छात्रवृत्ति योजनाओं में भ्रष्टाचार को खत्म करना, पेंशन योजनाओं को तकनीकी प्लेटफॉर्म पर लाना। राज्यवर्धन सिंह राठौड़, इनको जो विभाग दिया गया है ये इनका विभाग है उद्योग और वाणिज्य, IT और खेल कौशल नियोजन और उद्यमिता विभाग दिया गया है। सैनिक कल्याण, इनके सामने भी जो चुनौतियां रहेंगी वो हैं कि राज्य के राज्य में नए निवेश को लाना, उद्योगपतियों के लिए सुविधाएं विकसित करना, नए रिको क्षेत्र का निर्माण करना। मदन दिलावर, मदन दिलावर को जो विभाग दिया गया है वो है स्कूल शिक्षा, पंचायती राज, संस्कृत शिक्षा। स्कूल शिक्षा में जो मदन दिलावर का जो बजट रखा गया है वो है तिरपन हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़ रुपए। पंचायती राज बारह हज़ार एक सौ छः पॉइंट टू फाइव करोड़ रुपए। संस्कृत शिक्षा विभाग सात सौ एक पॉइंट फोर फाइव करोड़ रुपए। इनके सामने चुनौतियां जो हैं वो नए स्कूल खोलने के साथ ही शिक्षकों की कमी को दूर करना, शिक्षकों के लिए नई तबादला नीति बनाना। कन्हैयालाल चौधरी, इनके पास विभाग है जन स्वास्थ्य और अभियांत्रिकी भूजल विभाग है। कुल बजट है इनका नौ हज़ार सात सौ तिहत्तर पॉइंट टू सिक्स करोड़ रुपए। भूजल विभाग का इनका जो बजट रखा गया है ये है ninety two point one five crore रुपए। इनके सामने जो चुनौती रहेगी वो है प्रदेश की पेयजल परियोजनाओं में भ्रष्टाचार को दूर करना, जल जीवन मिशन के तहत एक करोड़ ग्राम शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में पानी की उपलब्धता सुनिश्चित करना, ये इनके सामने बहुत बड़ी चुनौती रहेगी। जोगाराम पटेल, जोगाराम पटेल को जो मंत्रालय दिया गया है वो है संसदीय कार्य विधि और विधिक कार्य विधि परामर्शी कार्यालय। इन अन्य जो विभाग हैं इनके पास वो है न्याय चुनौती, न्याय प्रक्रिया को सरल बनाना, राज्य में कानूनों में भारतीय न्याय संहिता सहित तीनों नए कानूनों के अनुसार बदलाव करना, ये चुनौती इनके सामने रहेगी। सुरेश रावत, सुरेश रावत को जो विभाग दिया गया है वो है जल संसाधन, जल संसाधन आयोजना। इनके सामने जो चुनौती रहेगी वो पूरी Rajasthan नहर परियोजना को लेकर उसके साथ में जो सिंचाई के साधन उपलब्ध करवाना तथा हरियाणा से चल रहा यमुना के पानी बंटवारे का विवाद खत्म करना, किसानों को सिंचाई के लिए पर्याप्त पानी उपलब्ध करवाना इनके सामने एक चुनौतीपूर्ण कार्य रहेगा। सुमित गोदारा, सुमित गोदारा को जो विभाग दिया गया है वो है खाद्य और नागरिक नागरिक आपूर्ति विभाग। खाद्य और नागरिक आपूर्ति विभाग का मामला दिया गया है इनको। दो हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट सिक्स थ्री का करोड़ रुपए का बजट है। खाद्य सुरक्षा योजना में व्याप्त भ्रष्टाचार को खत्म करना, गेहूं के शत प्रतिशत उठाव को सुनिश्चित करना। जोगाराम कुमावत, जोगाराम कुमावत को जो विभाग दिया गया है वो है पशुपालन, मत्स्य और डेयरी, गोपालन, देव स्थान। इनके सामने जो चुनौती रहेगी वो है पशुपालकों की आय को बढ़ाना, नए डेयरी उत्पादन लाना, प्राचीन मंदिरों के जीर्णोद्धार के विस्तृत की रूपरेखा तैयार करना, बड़े मंदिरों में कॉरिडोर को बढ़ावा देना।
बाबूलाल खराड़ी, बाबूलाल खराड़ी को जो मंत्रालय दिया गया है वो है जनजातीय क्षेत्रीय विकास। अन्य जो विभाग इनको दिए गए हैं वो गृह रक्षा। चुनौतियां हैं इनके सामने जनजातीय क्षेत्रों का विकास करना, योजनाओं में भ्रष्टाचार को दूर करना, गृह रक्षा विभाग के स्वयंसेवकों की भर्ती करना। हेमंत मीना, हेमंत मीना को जो विभाग दिया गया है वो है राजस्व और उपनिवेशन। इनके सामने चुनौतियां हैं पुराने राजस्व विवाद को दूर करना, शहरी क्षेत्र में जमीनों पर अवैध कब्जे को हटाना। कुल जो बजट है दो हज़ार इकसठ पॉइंट सिक्स जीरो करोड़ रुपए बजट रखा गया है। खर्रा को नगरीय विकास, नागर को ऊर्जा, शर्मा को वन एवं पर्यावरण को मिला जिम्मा। कुछ राज्य मंत्री बनाए गए हैं स्वतंत्र प्रभार के, कौन कौन से हैं देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं सुरेंद्र पाल सिंह टीटी। सुरेंद्र पाल सिंह को कृषि सिंचाई क्षेत्र विकास का विभाग दिया गया है। इंदिरा गांधी नहर, अल्पसंख्यक मामला व फल, कृषि विपणन, जल उपयोगिता। इनके सामने भी कुछ चुनौतियां रहेंगी, जैसे कृषि मंडियों का निर्माण करना, पुरानी मंडियों को विकसित करना, अल्पसंख्यक वर्ग में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए आवासीय विद्यालय बनाना। हीरालाल नागर, हीरालाल नागर ऊर्जा विभाग दिया गया है। इनको डिस्कॉम डिस्कॉम का घाटा करीब एक लाख करोड़ रुपए पहुंच गया है, इसे कम करना, अक्षय ऊर्जा को ऊर्जा का दायरा बढ़ाकर सस्ती बिजली उपलब्ध करवाना, हर साल दो से तीन बार थर्मल पावर प्लांट में कोयला संकट व बिजली कटौती की स्थिति से निजता दिलाना इनके लिए एक बहुत बड़ी चुनौती रहेगी। गौतम कुमार दत्त, इनका जो विभाग है वो है सहकारिता विभाग। नागरिक उड्डयन, इनके सामने जो चुनौतियां हैं वो है सहकारी साख ढांचे को मजबूत बनाना, किसानों को सहकारिता से जोड़ना और नई हवाई पट्टियों का निर्माण करना, ये इनके सामने एक बहुत बड़ी चुनौती रहेगी। संजय शर्मा, संजय शर्मा का जो विभाग है वो है पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन, विज्ञान प्रौद्योगिकी। इनके सामने चुनौतियां हैं वन भूमि पर हो रहे अतिक्रमण, खनन को रोकना, प्रदेश में जंगल को 9.5 से बढ़ाकर 20% तक विस्तार करना, वन और वन्य जीवों की सुरक्षा को लेकर बेहतर प्रबंध करना इनके सामने एक चुनौती रहेगी। झावर सिंह खर्रा, इनका जो विभाग है वो है नगरीय विकास, स्वायत्त शासन। इनके सामने चुनौतियां रहेंगी शहरों के मास्टर प्लान को लागू कराना, प्रशासन शहरों के संग अभियान का भविष्य तय करना और सफाई कर्मियों की भर्ती करना, ये सबसे बड़ा इनके सामने चैलेंजेस रहेगा।
ये था हाल ही में Rajasthan सरकार का जो मंत्रिमंडल है उसके बारे में किस किस को क्या क्या मंत्रालय दिया गया है। आने वाले समय में समय बताएगा कि Rajasthan सरकार किस प्रकार से अब जिस जनादेश से सरकार यहाँ पर अपने शासन में आई है, क्या वो लोगों की भावनाओं पर खरा उतरती है या फिर किसी मंत्रालय को लेकर पूरे काम किया जाता है। आपके ज़िले, आपके राज्य से, आपके विधानसभा से जुड़ी हुई किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप नियमित हमारे इस चैनल पर बने रहिएगा। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, क्योंकि हमारे इस यूट्यूब चैनल पर देश, दुनिया, राज्य, ज़िले से जुड़ी हुई हर एक महत्वपूर्ण जानकारियाँ सबसे पहले आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पर मिलती हैं। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।